ओके, तो आज हम यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले हैं realme Techlife t100 के साथ boAt Airdopes 131 Pro को। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए कंपैरिजन शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही TWS मेरे पास रखा हुआ है। ये है Realme का techlife t100। यहाँ पे ये जो है नया लॉन्च हुआ है और यहाँ पे इसका प्राइस अभी फर्स्ट सेल के अंदर जो है 1300 रुपये का है, लेकिन यहाँ पे ये जो प्राइस है वो बढ़ने वाला है। तो आप कमेंट सेक्शन में शुरू मत हो जाना कि यहाँ पे मुझे कैसे मिला 1300 रुपये में। ये जो है फर्स्ट सेल में 1300 रुपये में मिल रहा था, तो डेफिनेटली अगर जिन्होंने फर्स्ट सेल में बाय किया है उनको यहाँ पे 1300 रुपये में डेफिनेटली ये जो है मिल गया रहेगा, नहीं तो इसका जो है आपका रेगुलर प्राइस 1500 रुपये होने वाला है। वहीं पे यहाँ पे 131 Pro भी जो है मुझे आराम से 1400 से 1500 रुपये के अंदर मिल गया था। काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में दोनों यहाँ पे आ जाते हैं। चलिए जल्दी से दोनों को डिटेल तरीके से कंपेयर कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी देख लेते हैं। तो यहाँ पे realme buds में जो है आपको काफ़ी अच्छी प्लास्टिक दी गई है। हालांकि सामने ये जो realme Tech Life लिखा गया ये बहुत ही ज़्यादा अजीब लगता है देखने में। हालांकि यहाँ पे जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया मैट फिनिशिंग यूज़ किया गया है। सामने ये जो है एक LED indicator दिया गया, नीचे यहाँ पे टाइप सी का पोर्ट दिया गया है और हिंज की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। हालांकि यहाँ पे अभी नया है तो इसके कारण यहाँ पे जो हिंज की क्वालिटी है वो अच्छा है। देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे कितने दिन तक इसका जो हिंज है वो इतना टाइट रहेगा। हालांकि यहाँ पे जो है अंदर की तरफ आपको कुछ इस तरीके का कलर दिया गया जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके बड्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बड्स कुछ इस प्रकार के यहाँ पे दिखते हैं। यहाँ पे जो ये डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में और ओवरऑल ये जो ईयरबड्स है वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है कानों में। मुझे जो है काफ़ी देर तक इसको पहन के रखने में कोई भी दिक्कत नहीं हुआ है। वहीं पे 131 Pro की बात करूँ, यहाँ पे जो है मैंने इस पे स्टिकर लगा के रखा है ताकि यहाँ पे पता चले कि ये 131 Pro है, वरना यहाँ पे पता ही नहीं चल पाता, क्योंकि यहाँ पे बोट के जो TWS है वो काफ़ी हद तक सेम लगते हैं देखने में। इसमें भी आपको ग्लॉसी फिनिश और मैट फिनिश का एक यहाँ पे कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। हालांकि फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, लेकिन यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह काफ़ी जल्दी पड़ जाते हैं। और यहाँ पे जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है उसका जो क्वालिटी है वो यहाँ पे थोड़ा सा कम है as compare to Realme। Realme का जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी लगती है। वहीं पे इसमें भी आपको एक छोटा सा बैटरी इंडिकेटर दिया गया है। इसकी हिंज क्वालिटी यहाँ पे एवरेज है, ऑलरेडी यहाँ पे जो है लूज हो चुका है हिंज। और साथ में वहीं पे बात करूँ मैं ईयरबड्स की, तो ईयरबड्स में जो है आपको एक बहुत ही इरिटेटिंग सा लाइट देखने को मिलता है, जो कि मुझे थोड़ा सा इरिटेटिंग लगा। यहाँ पे छोटा सा एक लाइट दिया गया है। वहीं पे यहाँ पे जो है ईयरबड्स भी आपको पूरी तरीके से प्लास्टिक का दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे ग्लॉसी प्लास्टिक है तो इसमें जो है स्क्रैचेस वगैरह काफ़ी जल्दी आ सकते हैं। लेकिन ये वाला ईयरबड भी जो है आपका यहाँ पे काफ़ी हद तक कंफर्टेबल रहता है कानों के अंदर।
दोनों ही TWS को आप यहाँ पे वर्कआउट में यूज़ कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करूँ, यहाँ पे आपको दोनों में ही ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको दोनों में ही AAC का कोडेक देखने को मिल जाता है। तो डेफिनेटली आपको काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी मिलने वाली है। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूँ मेरे एक्सपीरियंस की साउंड क्वालिटी के मामले में, तो यहाँ पे Realme में जो है आपको एकदम ही बूमी बेस देखने को मिलता है और क्लैरिटी यहाँ पे जो है एवरेज सा दिया गया है Realme के अंदर। लेकिन अगर आप एक बेस लवर है तो आपको इसका जो बूमी बेस है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। और मैंने यहाँ पे देखा भी है कि काफ़ी सारे लोगों को ये वाली आवाज़ जो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। वहीं पे यहाँ पे बोट में भी वही सेम हाल है, काफ़ी ज़्यादा बेस है, लेकिन यहाँ पे क्लैरिटी जो है वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा है as compare to Realme। Realme का जो क्लैरिटी है वो थोड़ा सा और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। लेकिन आपको यहाँ पे Realme के ऐप के अंदर जो है 3 साउंड मोड्स देखने को मिलते हैं, जो कि है बेस बूस्ट प्लस, बैलेंस और ब्राइट। तो ब्राइट में अगर आप रखते हैं तो आपका जो क्लैरिटी है वो यहाँ पे बढ़ जाता है Realme के अंदर, लेकिन उसमें जो है फिर बेस खत्म हो जाता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है मैं कहूँगा कि क्लैरिटी के मामले में 131 Pro थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है एज़ कम्पेयर टू Realme। लेकिन साउंड क्वालिटी के मामले में दोनों ही काफ़ी हद तक सिमिलर है। जैसे कि मैंने आपको बताया दोनों में ही बेस जो है एकदम बूस्टेड दिए गए हैं। ड्राइवर साइज़ की बात करूँ, यहाँ पे आपको Realme में 10 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं और बोट में 11 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं, तो ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क नहीं है। हालांकि यहाँ पे बोट में 11 mm के है तो थोड़ा सा बड़ा है बोट में यहाँ पे ड्राइवर। एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे दोनों में ही आपको IPX5 की रेटिंग मिल जाती है। दोनों में ही आपको यहाँ पे गेमिंग मोड मिल जाता है। Realme में आपको 88 ms का लो लेटेंसी का गेमिंग मोड मिलता है, वहीं पे आपको बोट में जो है 65 ms का लो लेटेंसी मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है एज़ कम्पेयर टू Realme। अगर मैं गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मुझे जो है यहाँ पे बोट के अंदर ज़्यादा अच्छा लगा है गेमिंग एक्सपीरियंस, क्योंकि 65 ms का जो लो लेटेंसी है वो काफ़ी हद तक तगड़ा काम करता है एज़ कम्पेयर टू Realme। लेकिन वहीं पे आपको Realme में जो है गूगल फास्ट पेयरिंग भी मिल जाता है। बैटरी लाइफ की बात करूँ तो यहाँ पे सबसे पहले बैटरी कैपेसिटी बता देता हूँ। Realme में आपको केस और बड्स का दोनों का साथ में बैटरी कैपेसिटी लिखा गया है 400 mAh। अगर आपको यहाँ पे बड्स का कैपेसिटी पता चलता है कहीं पे भी तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके हमें बता सकते हैं। हालांकि यहाँ पे बोट में जो है आपको केस में 380 mAh की बैटरी मिलती है और बड्स में 40 mAh battery मिल जाता है। तो यहाँ पे मेरे एक्सपीरियंस की बात करूँ तो दोनों में ही आपको काफ़ी सिमिलर बैटरी बैकअप मिलता है। दोनों में ही ऑलमोस्ट आपको 1.5 दिन की बैटरी बैकअप आराम से मिल जाती है। वहीं पर मैं बात करूँ यहाँ पे ईयरबड्स की, तो यहाँ पे दोनों के ही ईयरबड्स जो है आपको यहाँ पे 4.5 घंटे का बैटरी बैकअप दे देंगे अगर आप यहाँ पे फुल वॉल्यूम पे सुनते हैं तो।
और अगर आप गेमिंग मोड ऑन कर लेते हैं तो डेफिनेटली दोनों में ही आपको 4.5 घंटे से कम बैटरी बैकअप मिलेगा, जैसे कि 3 घंटे और उससे भी कम मिल सकता है अगर आप कंटिन्यूसली गेमिंग करते हैं तो। वहीं पे आपको दोनों में ही फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है। यहाँ पे Realme में अगर आप 10 मिनट चार्ज करते हैं तो यहाँ पे आपको 2 घंटे का प्लेबैक टाइम मिलेगा, लेकिन वहीं पे अगर आप बोट को जो है 5 मिनट चार्ज करते हैं तो आपको 1 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में ही फास्ट चार्जिंग काफ़ी अच्छा है। लेकिन यहाँ पे जो और वहीं पे बात करते हैं इनके माइक्रोफोन की, क्योंकि यहाँ पे ईयरबड्स में जो है सबसे मेन चीज़ रहता है कि कितना अच्छा यहाँ पे कौन सा कॉलिंग के लिए रहेगा। तो ये रहा आपके सामने एक माइक्रोफोन टेस्ट।
और अभी भी जो आवाज सुना है वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है घर के अंदर। यहाँ पे जो है घर के अंदर मैंने फैन ऑन रखा है फुल स्पीड के अंदर, ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कितना यहाँ पे मेरा आवाज अच्छे तरीके से आपको आ रहा है। तो ये था इसका एक माइक्रोफोन टेस्टिंग घर के अंदर। तो अभी भी जो आवाज सुना वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है boAt Airdopes 131 Pro के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है मैं फैन के नीचे बैठा हुआ हूँ, फैन यहाँ पे पूरी तरीके से मैंने ऑन कर लिया है ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि यार कितना मेरा आवाज आ रहा है और इसका जो बैकग्राउंड नॉइज कैंसिलेशन है वो कैसा यहाँ पे काम कर रहा है, कॉलिंग के वक्त कैसा आवाज आएगा आपका यहाँ पे सामने वाले को, वो आप यहाँ पे सुन करके जो है देख सकते हैं कैसा आपको लग रहा है, किसका माइक्रोफोन आपको ज्यादा अच्छा लग रहा है। और बता दूं कि यहाँ पे जो है मैंने एसी भी ऑन रखा है ताकि यहाँ पे जो है मैक्सिमम हम अच्छे तरीके से टेस्टिंग कर पाए।
ओवरऑल यही था कंपैरिजन। अगर आपको ये कंपैरिजन पसंद आया तो गाइस नीचे लाइक बटन दबाइए। लेकिन यहाँ पे सबसे मेन सवाल ये है कि इन दोनों में से आपको कौन सा खरीदना चाहिए, Realme या फिर बोट। यहाँ पे Realme में आपको realme link app का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको जो है थोड़े से फीचर्स मैं कहूँ थोड़े रिफाइंड से देखने को मिलते हैं और इसका जो लुक्स है वो मुझे स्पेशली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। इसके बड्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है कानों के अंदर। डेफिनेटली जब से आया है मैं तब से इनको पहन करके रख रहा हूँ और मुझे जो है बिल्कुल भी कोई भी डिस्कम्फर्ट महसूस नहीं हुआ है। लेकिन वहीं पे यार यहाँ पे जो बोट है इसको यार थोड़ा सा पहनने में डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है और वहीं पे यहाँ पे जो इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी है ना वो थोड़ी सी यहाँ पे चीप फील होती है और इसका जो हिंज है वो भी यहाँ पे काफ़ी हद तक लूज हो चुका है। लेकिन अगर आपको इन दोनों में से चूज़ करना है कि कौन सा आपको गेमिंग के लिए लेना है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बोट की तरफ जा सकते हैं। वरना अगर आप एक नॉर्मल यूज़र है जिनको यहाँ पे साउंड क्वालिटी ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप इन दोनों में से किसी को भी ले सकते हैं। लेकिन बेस के मामले में Realme ज़्यादा अच्छा निकलता है। बोट में भी आपको काफ़ी अच्छा बेस मिलता है, लेकिन यहाँ पे क्लैरिटी भी काफ़ी अच्छी मिलती है। तो क्लैरिटी अगर आपको चाहिए और साथ में बेस भी चाहिए तो आप बोट के साथ जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको सिर्फ बेस चाहिए तो आप यहाँ पर Realme के साथ जा सकते हैं। ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।